आज हम पढ़ने वाले हैं पीनियल ग्रंथि के बारे में। पीनियल ग्रंथि के बारे में। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं हाइपोथैलेमस के बारे में, हाइपोथैलेमस के बारे में, और अपन पढ़ चुके हैं पिट्यूटरी के बारे में। ये पहली, ये दूसरी और ये है अब तीसरी ग्रंथि। हमने हाइपोथैलेमस कम्प्लीटली पढ़ लिया है हमारे प्रीवियस लेक्चर में, हमने पिट्यूटरी ग्रंथि भी पढ़ ली है। आज हम पढ़ने वाले हैं पीनियल ग्रंथि, और ये कहाँ पाई जाती है? ये अपने अग्र मस्तिष्क में पाई जाती है। अभी तक मैंने हाइपोथैलेमस बताया है, पिट्यूटरी बताया है और आज पीनियल बता रही हूँ। ये तीनों ही मस्तिष्क में ही पाई जाती है। ये तीनों की तीनों ही मस्तिष्क में पाई जाती हैं। ये कौन से हार्मोन का सिक्रीशन करती है? ये करती है मेलाटोनिन का। मेलाटोनिन का स्त्रवण करती है। और मेलाटोनिन इस हार्मोन का काम क्या है? ये काम क्या करता है मेलाटोनिन? इसका काम है सिर्केडियन रिदम को कंट्रोल करना, दैनिक लय को, दैनिक लय, सर्केडियन रिदम मतलब कि दिन का चक्र, शाम का चक्र, रात का चक्र नियंत्रण करना। आपने महसूस किया होगा जब भी मान लीजिए आप विदेश यात्रा करते हैं या कहीं और की यात्रा करते हैं तो दिन रात में कितना फ़र्क आ जाता है। वहाँ का दिन यहाँ पे रात, यहाँ का रात वहाँ पे दिन। तो आपके जो दैनिक लय है, जो आपका रिदम चल रहा था, उसमें इम्बैलेंस चलता है, कुछ एक या डेढ़ दिन तक रहता है। उसके बाद आपका ये जो पीनियल ग्रंथि है, जो है मेलाटोनिन सिक्रीट करता है, ये वापस से ह्यूमन बॉडी को बैलेंस कर लेगा। तो मतलब ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हार्मोन है। दिन का, शाम का, रात का नियमन रखता है ये, इस चक्रास को नियमित रखता है। उदाहरण के लिए देखो, उदाहरण दे रखा है। यह सोने जागने के चक्र, शरीर के तापक्रम को नियंत्रित करता है। बॉडी टेम्परेचर सुबह अलग होता है, इवनिंग में अलग होता है, नाइट में अलग होता है। ठीक है, इसके अलावा क्या करता है मेलाटोनिन? उपापचय वर्णकता, मासिक चक्र, प्रतिरक्षा क्षमता को भी प्रभावित करता है। मासिक चक्र ये गर्ल्स में आता है, इसको भी ये कहीं ना कहीं रेगुलेट करेगा। इसकी डिस्कवरी हालांकि बहुत छोटे पैमाने पे हुई है अभी तक, तो आपकी ncert में इतना ही दे रखा है इसके बारे में, तो आपको ये याद रखना है। पीनियल ग्रंथि कहाँ है?
इसका फंक्शन क्या है, क्योंकि इसकी स्ट्रक्चर तो दे नहीं रखी है, ठीक है। तो Pineal ग्रंथि के बारे में ये बताना होगा कि ये यहाँ स्थित है, कहाँ, अग्रमस्तिष्क में। अच्छा, पृष्ठीय भाग क्या होता है, पृष्ठ क्या होता है और अधर क्या होता है। अपने मानव शरीर में आप कल्पना कीजिए कि आपका पृष्ठीय भाग कौन सा होगा। जहाँ पे आपकी रीढ़ की हड्डी है ना, बैकबोन, वो वाला भाग आपका, वो पूरी सतह है आपकी पृष्ठीय भाग होगा। और जहाँ पे फ्रंट वाला भाग है, फ्रंट में, फ्रंट आपका, ये आपका अधर भाग है। और छोटा एग्जाम्पल देती हूँ, आपका हाथ है, जहाँ पे आपके नाखून है, नाखून है, नेल्स है, वो वाली सतह होगी पृष्ठीय। और जो आपकी हथेली है, जो आपकी हथेली है जहाँ पे रेखाएं हैं आपकी, वो होती है अधर। तो इस तरह से पृष्ठीय और अधर भाग में आप कंफ्यूज नहीं होगे I think, ठीक है। इसके बाद हम कौन सी ग्लैंड पढ़ने वाले हैं, हमारी फोर्थ ग्लैंड, ये कौन सी है, थायराइड। मतलब इसका फंक्शन तो काफ़ी हद तक है, जितना जानो उतना कम फंक्शन है। अच्छा, सबसे पहले हम देख लेते हैं ये कहाँ स्थित है। हम देख लें ये कहाँ स्थित है। ये हमारी जो श्वास नली है उसकी दोनों साइड मिलेगी। थायराइड ग्रंथि श्वास नली के दोनों ओर स्थित दो पालियों से बनी होती है। देखो श्वास नली दिखा देते हैं आपको, ये क्या है, ये देखिए श्वास नली है, ट्रैकिया, विंड पाइप और इजी टर्म, हालांकि यूज़ नहीं करनी होती विंड पाइप, ये बहुत ही इजी गोइंग टर्म है। ये क्या है, ये लोब लाइक स्ट्रक्चर, ये क्या है, यही तो है थायराइड। एक लोब ये रही और एक लोब ये रही। ये क्या है, वॉइस बॉक्स, वॉइस बॉक्स, स्वर नली। इसका एक और डायग्राम दिया गया है, ये देखिए, वो ऊपर जो मैंने दिखाया था ये था पृष्ठ भाग, और ये वाला जो भाग है वो अधर भाग है, ठीक है। ये कुछ अधर भाग से ऐसी दिखती है। देखिए ये थायराइड, ये देखिए ये हमारी नली है श्वास की, ट्रैकिया, श्वास नली, और ये देखिए दो लोब थायराइड, और इसी में ही लोकेटेड है ये देखिए पैराथायराइड। ये हमारी नेक्स्ट ग्रंथि होगी थायराइड के बाद में। आइए हम थायराइड ग्रंथि के बारे में पढ़ लेते हैं। अच्छा, जो ये थायराइड ग्रंथि है इन प्रत्येक थायराइड ग्रंथि में क्या मिलेंगे आपको? पुटक और भरणुतक, फॉलिकल्स और स्ट्रोमल टिश्यूज, ठीक है। और प्रत्येक जो पुटक होते हैं इनको एक काम दिया गया है। इनको क्या काम दिया गया है? इन्हें दो हार्मोन सिक्रीशन या यूँ कह लीजिए कि बनाने की जिम्मेदारी है। इनको दो हार्मोन ऐसे हैं जिनको इन्हें बनाना है। पहला है टी फोर और दूसरा है टी थ्री। अच्छा, टी फोर को थायरॉक्सिन भी कहा जाता है। टी फोर को साइंटिफिकली क्या कहता है? टेट्रा आयोडोथायरोनिन्स। और टी थ्री को साइंटिफिकली क्या कहा जाता है? ट्राई आयोडोथायरोनिन। याद रहेगा। टी फोर को टेट्रा, देखो फोर है, फोर को बोलते हैं टेट्रा और ट्राई को बोलते हैं थ्री, ठीक है। तो टी फोर को थायरॉक्सिन भी बोलते हैं और टी थ्री को क्या बोलते हैं? ट्राई आयोडोथायरोनिन। ये जो पुट्टिकाएं हैं, ये जो पुट्टिकाएं हैं, इनको इन दो हार्मोन का वर्क दिया गया है। पहला ये और दूसरा ये कि इनको सिंथेसिस करो, संश्लेषण करो, बनाओ, ठीक है। थायराइड हार्मोन के सामान्य दर से संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक है। पहले ऐड आया करते थे ना, आपके नमक में आयोडीन होना चाहिए, आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए, आयोडीन के टेस्ट भी होते थे। अब तो चलो ठीक है, पर पहाड़ी लोगों में आयोडीन की जो कमी होती है वो ज़्यादा मिलती है पहाड़ी लोगों में, ठीक है। अगर हमारे भोजन में आयोडीन की कमी हो जाए, अगर भोजन जो आयोडीन युक्त नहीं है, जो लोग कम आयोडीन वाला भोजन खाते हैं, ये एक दिन में शो नहीं करेंगे अपने सिम्टम, मतलब बहुत टाइम बाद अपने सिम्टम शो करेंगे कि जिनके भोजन में आयोडीन की कमी है तो उनके साथ क्या होता है, उनकी कमी से अवथायरॉयडिता एवं थायराइड ग्रंथि की वृद्धि हो जाती है, जिसे साधारणतः गलकंड रोग कहते हैं, गॉइटर। ये जो थायराइड ग्रंथि होती है ना, ये जो गले में, ये फूल जाती है, बहुत ज़्यादा वृद्धि कर देती है। तो यहाँ से क्या है, गर्दन से मांस ही लटकने जाता है, मांस ही लटकने जाता है।
इसे गलकंड रोग कहते हैं, गोइटर या फिर अवथायराइडिता, ये दोनों। जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उन्हें तो ये टर्म्स डेफिनेटली क्लियर होनी ही चाहिए, कोई शॉर्टकट नहीं है, बिल्कुल भी कोई शॉर्टकट नहीं है। ncert में ये जितना भी दिया गया है लाइन टू लाइन इंपॉर्टेंट है, मतलब एक लाइन भी वेस्ट नहीं है कि चलिए ये लाइन तो स्किप कर देते हैं। स्पेशली वो लोग जो neet की तैयारी करने चाह रहे हैं, अभी से ही उनका जो एम है, ठीक है। एक भी वर्ड, एक भी वर्ड यूजलेस नहीं है, एक भी वर्ड नहीं है, सब क्वेश्चन ओरिएंटेड होंगे, सबके सब वर्ड्स। कौन सी ग्रंथि कौन सा हार्मोन सिक्रीट कर रही है, कौन से ग्रंथि की स्ट्रक्चर क्या है, लोकेशन क्या है, फंक्शन क्या है। अब नेक्स्ट लाइन पढ़ते हैं। गर्भावस्था के समय अवथायरता के कारण अगर कोई लेडी प्रेग्नेंट है, गर्भावस्था में को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, प्रेगनेंसी, कोई औरत प्रेग्नेंट है और उसके भोजन में आयोडीन की कमी है, उसके भोजन में क्या है, आयोडीन की कमी है, तो क्या होगा, जो उसके गर्भ में विकसित हो रहा है ना बच्चा, उसकी जो वृद्धि होगी वो सही ढंग से नहीं होगी, उसकी वृद्धि सही ढंग से बिल्कुल भी नहीं होगी। यहाँ तक कि वो बच्चा बोना भी हो सकता है, उसकी बुद्धि जो होती है वो अवरोधित भी हो सकती है, जिसे क्रीटेनिज्म कहा जाता है। ये भी इम्पोर्टेंट है, ये सब इम्पोर्टेंट है। वामनता, बोनापन भी आ सकता है। और क्या सिम्टम्स हैं थायराइड हार्मोन की कमी से? मंद बुद्धि भी हो सकता है बच्चा, और जो उनका स्किन होता है वो भी अबनॉर्मल सा होता है, अच्छी सी स्किन नहीं होती उनकी, अबनॉर्मल होती है। गूंगा बहरा भी हो सकता है। मतलब देख रहे हो कि एक थायराइड यानी कि एक आयोडीन की कमी से, एक आयोडीन नहीं ले रहे हो आप, आपका थायराइड हार्मोन ढंग से अगर रेगुलेट नहीं होता है तो मतलब कितने सिम्टम्स कि बच्चा अच्छे से पैदा नहीं हो रहा है, किसी न किसी तरह की विकृति आ गई है, हाथ अजीब हो गए हैं या फिर पैर टेढ़े हो गए हैं, बच्चों की बुद्धि में अवरोधिता, बोनापन आ जाएगा, मंद बुद्धि हो जाएगी, स्किन कलर या स्किन असामान्य होगी, अबनॉर्मल सी होगी, गूंगा बहरा भी हो सकता है। लेकिन अभी तो मैंने गर्भावस्था वाली बात की, गर्भावस्था स्त्रियों के लिए। अभी मैं बोलूँ कि अडल्ट स्त्रियों में क्या होगा, जो उनके पीरियड्स होंगे वो इर्रेगुलर हो जाएंगे, इर्रेगुलर।
मतलब ये ऐसा नहीं है कि जिसके पीरियड्स इरेगुलर है तो उसमें थायराइड की ही कमी है, ऐसा नहीं बोल रही। मतलब वन ऑफ द सिम्टम है कि अगर उसमें थायराइड हार्मोन या उसके आयोडीन में कमी है तो उसके जो पीरियड्स होंगे, जो मासिक चक्र होगा, वो इम्बैलेंस हो जाएगा। थायराइड ग्रंथि के कैंसर, इसका भी कैंसर, अथवा इसमें गांठों की वृद्धि से थायराइड हार्मोन के संश्लेषण की दर असामान्य रूप से अधिक हो जाती है। अभी मैंने जो बात की थी वो क्या बात की थी? कमी की, भोजन में आयोडीन की कमी, इसके बारे में कि अगर कमी हो जाएगी तो क्या होगा, तो ये मैंने एक्सप्लेन किया कि गर्भावस्था स्त्री में क्या होगा, वयस्क स्त्रियों में क्या होगा। अब इसमें कहा जा रहा है कि वृद्धि हुई तो क्या होगा, तो एकदम असामान्य रूप से वृद्धि होगी, अब नॉर्मल तरीके से, अब नॉर्मल तरीके से वृद्धि होगी, तो इस स्थिति को क्या बोलेंगे? थायराइड अतिक्रियता, थायराइड अतिक्रियता। और अगर कमी हो, वृद्धि नहीं हो, कमी हो, तो उसे क्या बोलते हैं? अवथायरॉयडिता या गलकंड। और अगर वृद्धि हो तो इसे बोलेंगे थायराइड अति, अति मतलब ज़्यादा, अतिक्रियता। मतलब किसी चीज़ की अति होनी भी बेकार है और किसी चीज़ की कमी होनी भी बेकार है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट। अच्छा, जो थायराइड हार्मोन है वो उपापचयी दर का भी नियमन करता है, उपापचयी दर का नियमन करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है थायराइड, बहुत इंपॉर्टेंट। यहाँ तक कि जो अपनी rbse है उसके भी प्रोडक्शन में काम करेगा। लाल रक्त कणिकाएं, अपनी rbse, रेड ब्लड सेल्स, इसके निर्माण की भी जिम्मेदारी इसके हाथ में ही है, पूरी की पूरी नहीं, कुछ हद तक। थायराइड हार्मोन कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा के उपापचय को भी नियंत्रित करता है। मतलब अगर आयोडीन की कमी हो गई तो ना तो आपका कार्बोहाइड्रेट पचेगा, ना आपका प्रोटीन पचेगा और ना ही आपका फैट पचेगा। जल और विद्युत अपघट्यों का नियमन भी थायराइड हार्मोन प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट, थायराइड ग्रंथि से एक प्रोटीन हार्मोन, जो प्रोटीन हार्मोन है, ये क्या वर्ड यूज़ किया है? हार्मोन स्टेरॉयड भी हो सकते हैं, हार्मोन प्रोटीन्स के भी हो सकते हैं, हार्मोन्स अमीनो एसिड्स के भी हो सकते हैं। तो थायराइड ग्रंथि से एक प्रोटीन का हार्मोन सिक्रीट होता है, उसका नाम क्या है? टीसीटी। याद रखना है एनी how. TCT मतलब थायरो कैल्सीटोनिन, थायरो कैल्सीटोनिन।
का भी स्राव होता है। मतलब थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन के अलावा, मतलब टी फोर टी थ्री के अलावा एक और थायरोकैल्सीटोनिन का भी स्त्रवण होता है। इसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये क्या करवाता है? रक्त में कैल्शियम स्तर को नियंत्रित करता है कि अपना जो ब्लड है उसमें कैल्शियम कितना होना चाहिए, इसका नियंत्रण करता है कैल्सीटोनिन, जो कि थायराइड ग्रंथि ही स्रावित करती है। नेत्रोस्थेदिक गलकंड या एक्स ऑप्थेल्मिक ग्वाइटर थायराइड अतिक्रियता का एक रूप है। थायराइड ग्रंथि में वृद्धि, नेत्र गोलकों का बाहर की ओर उभर आना, आधारी उपापचय दर में वृद्धि एवं भार में हास्य इसके अभिलक्षण है। मतलब कि ये जो डिजीज़ होती है इसमें क्या होता है, जो आई बॉल्स होती है ना, आई बॉल, ना डिजीज़ का नाम तो ये है ग्रेवस रोग, ये ग्रेवस डिजीज़। इसमें क्या होता है, ये जो आई बॉल्स होती है ना, वो आई बॉल्स बाहर आ जाती है, जो वाइट वाइट जो आई बॉल्स है ये बाहर आ जाएंगी, बाहर दिखेंगी, ठीक है, बाहर निकली हुई उभरी हुई दिखेगी। तो ये जो कुछ लक्षण हैं वो ग्रेवस रोग के हैं, ये लक्षण ग्रेवस रोग के हैं। तो ये था थायराइड ग्रंथि के बारे में। हमने Pineal ग्रंथि पढ़ ली जो ब्रेन में थी, थायराइड। अब हम थोड़ा नीचे आ गए नेक पे, जो श्वास नली से आजू बाजू अटैच है। ये टी थ्री और टी फोर का स्त्रवण करती है। अगर थायराइड में या थायरॉक्सिन हार्मोन में आयोडीन की कमी हो जाए तो गलकंड रोग होगा, और अगर ज़्यादा हो जाए तो थायराइड अतिक्रियता हो जाएगी। ठीक है, इसके हमने डिजीज़ के लक्षण ही पढ़ लिए कि अगर ये कमी होगी तो किन किन पे कैसे कैसे अफेक्ट करेगी, और अगर डिजीज़ ज़्यादा हुई तो क्या अफेक्ट करेगी। ठीक है, अब हम पढ़ने वाले हैं पैराथायरॉयड के बारे में। पैराथायरॉयड के बारे में, ये थायराइड के अंदर ही पाए जाते हैं, पीछे के साइड। ये हमारा पांचवी ग्रंथि है। मानव में चार पैराथायरॉयड ग्रंथियां होती है। मतलब ये जो बनाई थी ना जब मैंने लोब थायराइड की, तो यहाँ पे ये ऐसा दिखाया था कि ये तो थायराइड है अपना, और ये जो थी ये ये पैराथायरॉयड थी। ठीक है, थायराइड ग्रंथि की पश्च सतह पर स्थित होती है, बिल्कुल।
थायराइड ग्रंथि की दो पालियों पर प्रत्येक में एक जोड़ी पैराथायरॉयड ग्रंथियां पाई जाती है। मतलब ये एक पाली है थायराइड की और ये दूसरी पाली है थायराइड की। तो प्रत्येक पाली में, इसमें भी और इसमें भी एक एक जोड़ी, एक एक जोड़ी पैराथायरॉयड पाई जाती है। पैराथायरॉयड क्या है? ये ग्रंथि है, कहाँ मिलेगी? थायराइड में, ठीक है, थायराइड ग्रंथि में मिलेगी, ठीक है। ये कौन सा हार्मोन सिक्रीट करेगी, कौन सा हार्मोन स्रावित करेगी? पैराथायरॉयड हार्मोन। और मैंने कहा है कि जो हार्मोन होते हैं वो स्टेरॉइड्स भी हो सकते हैं, वो प्रोटीन के बने होते हैं। यहाँ पे देखिए पेप्टाइड लिख रखा है, ये याद रहना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन सा हार्मोन किससे बना है। अभी तक हम पढ़ चुके हैं कि जो कैल्सिटोनिन है ये वाला, ये बना किसका है, किसका बना है? ये प्रोटीन का हार्मोन है एक तरह का। ये क्वेश्चन मेकिंग है, देखो क्वेश्चन बनेगा। पैराथायरॉयड ये हार्मोन कौन सा टाइप का है? पेप्टाइड हार्मोन है। अच्छा ये क्या करता है पैराथायरॉयड हार्मोन? ये क्या करता है? शॉर्ट फॉर्म देख लिख रही हूँ यहाँ पे, पी टी एच। ये क्या करता है? अपने जो रक्त में कैल्शियम है उसको रेगुलेट करेगा। देखो सिमिलर सिमिलर फंक्शन हो रहे हैं, थायरोकैल्सिटोनिन भी यही करेगा और पी टी एच भी यही करेगा। नेक्स्ट, पैराथायरॉयड हार्मोन जो है वो रक्त में कैल्शियम के स्तर को बढ़ाता है। मतलब ये जो पैराथायरॉयड हार्मोन है ब्लड में कैल्शियम को इंक्रीज करेगा, बढ़ाएगा। P T H parathyroid hormone अस्थियों पर कार्य कर अस्थि अवशोषण प्रक्रम में सहायता करता है। पी टी एच वृक्क नलिकाओं में कैल्शियम के पुनर्अवशोषण तथा पचित भोजन से कैल्शियम के अवशोषण को भी प्रेरित करता है। मतलब ये, ये लाइन क्या कहना चाह रही है कुल मिला के, जो हमारी किडनी होती है, जो हमारी किडनी होती है इसमें कैल्शियम इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। ये मूत्र के साथ, यूरिनेशन के साथ बाहर नहीं निकाल सकते अपन कैल्शियम को, ठीक है। तो ये वापस से क्या होती है, अवशोषित की जाती है, अब्जॉर्ब कर ली जाती है, वेस्ट नहीं है ये, इसको बाहर क्यों निकलने देंगे मूत्र के थ्रू। इसी तरह जो भोजन पचा हुआ होता है इसमें से भी कैल्शियम अवशोषित कर लिया जाता है। मतलब जो भी हम खाना खा रहे हैं उसमें जितनी भी कैल्शियम की मात्रा है उसको अब्जॉर्ब कर लिया जाता है। किसके द्वारा? एक हार्मोन के द्वारा। कौन सा हार्मोन है वो? P T H, parathyroid hormone, ठीक है। पी टी एच एक अति कैल्शियम रक्तता हार्मोन है। ये क्यों वर्ड यूज़ किया अति कैल्शियम? ये क्योंकि ये कैल्शियम के लेवल को बढ़ाएगा, किसमें? रक्त में, इसलिए इसे अति कैल्शियम रक्तता हार्मोन भी कहा जाता है। मतलब ये सारी लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अति कैल्शियम रक्तता हार्मोन किसे कहा जाता है।
ठीक है, तो वन ऑफ द मोस्ट कौन है? पैराथायरॉयड हार्मोन। अभी जिसने पढ़ा है वो तो ये कर लेगा। ठीक है, देखो रीज़न भी लिख रखा है, क्योंकि यह रक्त में कैल्शियम स्तर को बढ़ाता है। यह थायरोकैल्सीटोनिन के साथ मिलकर यह शरीर के कैल्शियम स्तर को बढ़ाता है। मतलब ओवरऑल आप देख रहे हो जो पैराथायरॉयड हार्मोन है वो ले दे के ब्लड में, रक्त में कैल्शियम को ही बढ़ाने का काम कर रहा है, या तो उसको रेगुलेट कर रहा है या फिर वो बढ़ा रहा है। ठीक है, T C T, T C T thyrocalcitonin, आगे क्या कहना चाह रहा है? थायरोकैल्सीटोनिन के साथ मिलकर यह शरीर के कैल्शियम का संतुलन बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। मतलब पैराथायरॉयड हार्मोन है वो कुल मिला के ब्लड में कैल्शियम लेवल को या तो नियंत्रित करेगा या बढ़ाएगा। नियंत्रित कर रहा है तो वेल एंड गुड, और अगर बढ़ा रहा है तो इसका नाम दूसरा हो जाएगा अति कैल्शियम रक्तता हार्मोन। अब हमारी जो छठी ग्लैंड है थाइमस ग्रंथि, ये कहाँ मिलेगी? उरोस्थि को हिंदी इंग्लिश में बोलते हैं स्टर्नम। ये कहाँ मिलेगी? अपने जो लंग्स होते हैं, फेफड़ों को इंग्लिश में बोलते हैं लंग्स। ठीक है, उदर भाग मतलब वेंट्रल साइड, मैंने अभी क्लियर किया है पृष्ठीय भाग, अधर भाग। डोर्सल वेंट्रल वापस से क्लियर कर देती हूँ। डोर्सल भाग क्या होता है, वेंट्रल भाग क्या होता है। डोर्सल भाग मतलब जहाँ पे आपके नाखून है वो वाला साइड, वो पृष्ठ वाला क्या होगा, डोर्सल साइड। और जहाँ पे आपकी हथेली है, रेखाएं हैं, वो होगी वेंट्रल साइड। अगर मानव शरीर में देखा जाए तो अपना डोर्सल व्यू कहाँ से आएगा, जहाँ पे अपनी रीढ़ की हड्डी है वहाँ पे डोर्सल व्यू है अपना, और जो अपना फ्रंट है सामने से वो अपना वेंट्रल व्यू। तो ये कहाँ मिलेगी, वेंट्रल साइड मिलेगी। किसके पीछे, फेफड़ों के पीछे। और किससे कवर है ये, स्टर्नम से कवर है। क्लियर, वेरी क्लियर। अगर थाइमस हेल्दी है, अगर आपका थाइमस हेल्दी है तो मतलब आपकी जो इम्यूनिटी पावर है वो भी ज़बरदस्त है। थाइमस बढ़िया, इम्यूनिटी बढ़िया। अब देखो यह ग्रंथि जो थाइमस ग्रंथि है ये कौन सा हार्मोन सिक्रीट करती है, थाइमोसिन। और ये किस टाइप का हार्मोन है, पेप्टाइड हार्मोन। अच्छा, एक और पेप्टाइड हार्मोन पढ़ा था, वो कौन सा था, पैराथायरॉयड हार्मोन, वो भी पेप्टाइड हार्मोन ही था।
और दूसरा कौन सा पढ़ा है? एक और हार्मोन था जो पेप्टाइड हार्मोन था, वो कौन सा था? P T H, parathyroid hormone, वो भी पेप्टाइड ही था, वो भी पेप्टाइड हार्मोन ही था। और दूसरा पेप्टाइड हार्मोन का एग्जाम्पल देख लो, थाइमोसिन, ठीक है। और हमने एक और हार्मोन पढ़ा था जो प्रोटीनियस था, प्रोटीन का था, वो कौन सा था? थायराइड का हार्मोन, थायरॉक्सिन, वो प्रोटीनियस था। अच्छा देखते हैं क्या करता है ये hormone. Thymosin T lymphocyte, T lymphocyte के विभेदीकरण में मुख्य भूमिका निभाते हैं, जो कोशिका माध्य प्रतिरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। इसके अतिरिक्त मतलब ये इम्यूनिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल ओवरऑल, मतलब ये टी लिम्फोसाइट इसका फॉर्म करेंगे और टी लिम्फोसाइट क्या करेगा? इम्यूनिटी का ध्यान रखेगा। इसके अतिरिक्त थाइमोसिन तरल प्रतिरक्षा ह्यूमोरल इम्यूनिटी के लिए के लिए प्रतिजैविक के उत्पादन को प्रेरित करता है। मतलब ओवरऑल ये हार्मोन क्या करेगा? इम्यूनिटी कैसे बढ़ाई जाए, कौन सी लिम्फोसाइट को एक्टिव किया जाए, कौन सी प्रतिरक्षा तंत्र को एक्टिव किया जाए, इसकी जिम्मेदारी थाइमस के कंधों पर है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे थाइमस छोटा होता जाता है। मतलब जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है अपना इम्यून सिस्टम हम जानते हैं कि कमज़ोर होने लग जाता है। मतलब वृद्धों में आप अच्छे से नोटिस कर सकते हैं कि उनका प्रतिरक्षा तंत्र कैसा हो जाता है। तो ये थी थाइमस ग्रंथि। आज हमने क्या क्या पढ़ा? एक हमने पढ़ी Pineal ग्लैंड, दूसरी हमने पढ़ी Thymus ग्लैंड और तीसरी हमने पढ़ी पैराथायरॉयड ग्लैंड। ठीक है, thank you.